हरलाखी थाना च्छेतर के उमगाओं से एक बरी खवर सामने आ रहे जहां हतियार के साथ बीडियो बनाने के दौरान गोली चलने से 12 साल के एक बच्चे की मौत हो गई है बित बच्ची की पहचान उमगाओं के ही सहदेव गुपता और पौका के पुत्र इंदल कुमार के रुप में हुई है घटना के बाद आरोपी यूबक गनेश साह के पुत्र सिबम कुमार मौके से फरार हो गया है उसके साथ हैरने गाओ का सन्नी कुमार भी बीडियो सूट करने में सामिल था हुआ भी घटना अस्थल से फरार हो गया है घटना सुंबार के दिन के करीब 3 बजे की बताई जा रही है बताया जा रहा कि आरोपी यूबक अपने ही घर के छट पर एक कमरे में दो दोस्तों के साथ हाथ में हत्यार लेकर मोवाईल से रिल्स वीडियो सूट कर रहा था इसी दोरान बंदुक से गोली छूट गई गोली सीधे 12 साल के बच्चे इंदल के कमर से उपर पेट में जा लगे गोली लगने से बच्चा लहुलुहान हो गया और बहोसुट गोली की आवास सुनकर आरोपी लरके के मता और पिता पहुचे और आसपास लोगों की भीर भी कठा हो गई अस्थानिय लोगों ने गहल बच्चे को तुरंत ओमगाओं के सीच्सी में भरती कराया जहां गहल बच्चे का प्रात्मी कुप चार का चिकिसक ने उसे मधवनी रेफर कर दिया मधवनी से भी उसे डियम स्याद रभंगा रेफर कर दिया जहां रास्ते में उसकी मौत हो गई घटना की सूटना मिलते ही हरलाकी के थाना अदक जितिंदर सहनी अपर थाना अदक चादित कुमार एसाई साथुन पासमान PSI मनिश कुमार, PSI सीमा कुमारी ससत बलके साथ घटना अस्तल पर पहुंचे और जाच बेजुट गये घटना असल से पुलिस ने खोखा भी बरामद पुलिस ने आरोपी यूबक के पिता और माता को हिरासत में ले लिया और पूस्ताच के लिए थाने ले गए हैं थाना अद्यक्ष ने बताया कि मामली की जान चल रही है जाचो परांत उचित कारबाई की जाएगी हालो हालो पास्टाओ Ara आप हमारे मदुबने न्यूस को फेजुक पे देख रहा है तो पेज को लाइक करें यूटूब से देख रहा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को दबाना ना भूले गुदा मार्ग में जलन, खुजली या दर्ध होना गुदा मार्ग के आसपास गाठ, फफोला, भगंदर जैसे बीमारी का ओप्रेशन कराने के बाद भी जदी परेशान है तो सत परतिशत जर्च चुटकारा पाने के लिए एवं अस्थाई इलाज के लिए आज ही पधारे डॉक्टर हिर्दे कुमार, B.A.M.S. न्यू लाइफ किलनिक रामजान की चौक साहरघाट मधुवनी